हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए ब्रेड समोसा बनाने की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही टेस्टी समोसे बनकर तैयार होते हैं और खाने में बहुत ही मज़े के लगते हैं और इन्हें बनाना बहुत ही आसान है। तो आइए देख लेते हैं ब्रेड समोसा बनाने के लिए हमें किन किन Ingredients की ज़रूरत है। ब्रेड समोसा बनाने के लिए मैंने 200 ग्राम चिकन का कीमा लिया है, वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है, थ्री टेबल स्पून दही ली है और कुछ पाउडर मसाले लिए हैं, वन टीस्पून नमक लिया है, वन टीस्पून chilli flakes ली है और वन टीस्पून कुटा हुआ धनिया लिया है, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर लिया है, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ़ टी स्पून ज़ीरे का पाउडर लिया है। और इसकी कोटिंग के लिए मैंने Fresh Bread Crumbs लिए हैं, तीन अंडे लिए हैं और Cheese ली है मैंने, वन टीस्पून chilli flakes ली है, वन टीस्पून नमक लिया है और आधा कप दूध लिया है। आइए सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। तो चिकन में सभी पाउडर मसाले डाल देते हैं और लहसुन अदरक का पेस्ट, दही और इन सभी मसालों को चिकन के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चिकन हमारा मैरिनेट हो गया है। तो अब हम इसे रख देते हैं दस मिनट के लिए और उसके बाद हम इसे पकाएंगे। चिकन को मैरिनेट होते हुए दस मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसे पका लेते हैं। कढ़ाई में मैंने वन टेबल स्पून तेल ले लिया है और तेल के गर्म होते ही हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे और इसे एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे तेल के साथ में। चिकन को फ्राई होते हुए एक मिनट हो गया है। तो इसमें टू टेबल स्पून पानी डालकर गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे दस मिनट के लिए पकाएंगे। तो चिकन को पकते हुए दस मिनट हो गए हैं। अभी भी इसमें काफ़ी पानी नज़र आ रहा है। तो हम गैस की फ्लेम को हाई कर लेते हैं और इसका सारा पानी ड्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पर ही हम इसे फ्राई करेंगे ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो अच्छे से ड्राई हो जाए। और थोड़ा सा हम इसमें चॉप किया हुआ हरा धनिया भी डाल देते हैं और इसे भी मिक्स कर लेंगे इसमें।
ये देखिए, चिकन का सारा पानी ड्राई हो चुका है। बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है मैंने इसको। अभी हमें गैस की फ्लेम हाई रखनी है, क्योंकि अब हम इसमें मायोनीज़ ऐड करेंगे। तो मैं टू टेबल स्पून मायोनीज़ का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। और देखिए मायोनीज़ को चिकन में मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। तो एक बाउल में पलट लेंगे हम इसे। और नेक्स्ट स्टेप में हमें एक ब्रेड ले लेनी है। Fresh ब्रेड का इस्तेमाल किया है मैंने। कोशिश कीजिएगा कि ब्रेड फ्रेश होनी चाहिए। और इसके चारों कोने हम इस तरह से कट कर देंगे चाकू की मदद से। और बाकी के ब्रेड स्लाइस भी मैं इसी तरह से कट कर लूँगी। तो अब हम इसे बेलन से बेल लेते हैं। थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा ये। जब हम इसके अंदर स्टफिंग भरेंगे तो बहुत इजीली फोल्ड हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से फ्लैट हो जाएगा ये। अब हम इसके अंदर स्टफिंग भरते हैं। टू टेबल स्पून स्टफिंग रखेंगे। इससे ज़्यादा मत रखिएगा, नहीं तो समोसा फट सकता है। और अब हम इसके ऊपर चीज़ स्लाइस रखेंगे और मैदे का ग्लू लगाएंगे। टू टेबल स्पून मैदा लीजिएगा और उसमें थोड़ा सा पानी डालकर उसका एक गाढ़ा सा पेस्ट बना लीजिएगा। और ब्रेड की चारों साइड पे लगाकर इस तरह से समोसे को सील कर लीजिए। और बाकी के समोसे भी मैं इसी तरह से बनाकर तैयार कर लूँगी। तो बाकी के बचे हुए समोसे भी मैंने इसी तरह से बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो अब हम इसकी कोटिंग कर लेते हैं। अंडों में नमक और chilli flakes डालेंगे और साथ में डालेंगे दूध। दूध डालने से अंडे का बैटर थोड़ा पतला हो जाता है, तो दूध डालकर हम इसे अच्छे से फेंट लेंगे। अब हमें एक एक समोसा उठाकर पहले अंडे में डिप करना है इस तरह से, और फिर इसे Bread Crumbs में कोट करना है दूसरे हाथ से। तो Bread Crumbs में इसे अच्छे से कोटिंग कीजिएगा। जब हम इस तरह से इसकी कोटिंग करते हैं तो बहुत ही क्रिस्पी समोसे बनकर तैयार होते हैं। और बाकी के सभी समोसे भी मैं इसी तरह से कोटिंग कर लूँगी। और सभी समोसे हमारे कोटिंग हो चुके हैं। अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर ही हम इसे फ्राई करेंगे, क्योंकि हमें इसमें कुछ पकाना नहीं है। चिकन हमारा ऑलरेडी पका हुआ है। और अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। जब एक साइड पे इसमें अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा तो इसकी साइड को चेंज कर देंगे और दूसरी साइड से भी हम इसे इसी तरह से फ्राई कर लेंगे।
और ये देखिए कितना अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है समोसों पर। बस अब हम इन्हें निकाल लेते हैं और बाकी के बचे हुए समोसे भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे और अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इन्हें भी फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए सभी समोसे हमारे फ्राई हो चुके हैं। आइए इन्हें सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए कितने ज़बरदस्त हमारे ब्रेड समोसा बनकर तैयार हुए हैं, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। और इसके अंदर जो हमने स्टफिंग भरी है चिकन की, वो भी बहुत मज़े की लगती है। तो आने वाले रमज़ानों में आप इसे इफ्तार में ज़रूर बनाइएगा। और अगर रेसिपी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।